गाइस अस्सलाम वालेकुम welcome back to the another new video mother vlogs में आप सभी का welcome है। आज हम बात करने वाले हैं लो लाइंग placenta है तो आपको कौन सी पोजीशन में सोना चाहिए। अगर आपका placenta लो है तो सोने के लिए आपको कौन सी पोजीशन लेनी चाहिए वगैरह, इसके बारे में बात करेंगे। जो भी आपके डाउट है आज की इस वीडियो में क्लियर होने वाले हैं। और मैं बता दूं, मेरा भी एक्सपीरियंस रहा है लो लाइंग placenta का। बेबी जेंडर भी रिवील करूंगी कि मैं लो लाइंग placenta कौन से बेबी के टाइम था, बॉय के टाइम था, गर्ल के टाइम था और कितने वीक्स में लो placenta था, कितने मंथ्स में लो placenta था। आ, मैं थंबनेल में लगा दूंगी, आप लोगों को विथ प्रूफ एक्सपीरियंस भी हो जाएगा कि लो placenta किस वीक में, किस मंथ में और कौन से बेबी के टाइम था। मेरे मेरा जो एक्सपीरियंस है वो बहुत ही अच्छा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि मेरा लो placenta होने के बावजूद भी normaldelivery का एक्सपीरियंस रहा है। तो कितने मंथ में था पहले वो आप जानना ज़रूरी है, because normaldelivery के लिए आपको नाइन मंथ में सब कुछ एग्जैक्ट, अगर placenta सही पोजीशन पे है, आपका बेबी हेड डाउन पोजीशन में है, पानी की कोई कमी नहीं है, तो normaldelivery के फुल चांसेस हो जाते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का जो क्वेश्चन है पहले वो पढ़ लेती हूँ। What is the best position to sleep in with a low lying placenta? अगर placenta लो है तो कौन सी पोजीशन में सोना चाहिए, तो आज का क्वेश्चन है। तो बढ़ते हैं आंसर की तरफ। Answer is the best sleep position during pregnancy is S O S sleep on side, यानी आपको साइड में ही सोना चाहिए, ऐसा स्ट्रेट नहीं सोना चाहिए, because it's provides the best circulations for you and your baby. Blood circulation वगैरह बहुत अच्छे से होता है because side by side सोने से, या तो राइट या तो लेफ्ट। कंटिन्यूसली राइट भी नहीं सोना है, कंटिन्यूसली लेफ्ट भी नहीं सोना है। ज़्यादातर तो आपको लेफ्ट साइड ही सोने के लिए कहा जाता है। डॉक्टर भी यही रिकमेंड करते हैं कि डॉक्टर भी कि आपको लेफ्ट साइड पोजीशन पे ही सोना है। हाँ, अगर आप एक साइड सोकर थोड़ा अनकंफर्टेबल फील कर रहे हैं तो राइट भी ले सकते हैं। यहाँ पर लिखा है साइड बाय साइड, तो लेफ्ट या राइट सो सकते हैं। It also places the least pressure on your venous and the internal organs. जी हाँ, एक ही साइड सोने से आपके ऑर्गन्स पे उस पर इफेक्ट हो सकता है, प्रेशर पड़ सकता है। Sleeping on your left side it increase the amount of blood and the nutrition that reach the placenta and your baby. तो देखा आपने, यहाँ पर मेरे डॉक्टर ने मुझे पहले ही रिकमेंड किया था कि जैसे ही आपकी प्रेगनेंसी की जर्नी आगे बढ़ती है वैसे वैसे आपको हमेशा लेफ़्ट पे ही सोना है, ज़्यादा टाइम लेफ़्ट पे सोना है। हाँ, अगर आप लेफ़्ट पे ज़्यादा सोकर थोड़ा अनकंफर्टेबल फील कर रहे हो, थोड़ी देर के लिए आप राइट साइड ले सकते हैं, फिर कंटिन्यूसली आपको लेफ़्ट में ही सोना है। तो ये एक्सपीरियंस के बिहाफ पे मैंने आप पहले ही आपको डिस्कस किया था, बाद में यहाँ पर डिटेल में पढ़ने के बाद पता चला कि लेफ़्ट साइड सोने से बेबी का जो ब्लड फ्लो है वो बहुत अच्छे से उस तक पहुंचता है और ज़्यादा क्वांटिटी में यानी अमाउंट ऑफ ज़्यादा न्यूट्रिशन भी बेबी तक पहुंचता है। बाय placenta हमारे बेबी तक सब कुछ अच्छे से रीच होता है। न्यूट्रिशन कहें, ब्लड कहें, ऑक्सीजन कहें, सब कुछ बाय placenta बेबी तक ही अच्छे से पहुंचता है। तो इसीलिए बच्चे तक अच्छे से खून पहुंचे, उसे न्यूट्रिशन अच्छे से पहुंचे, ऑक्सीजन अच्छे से पहुंचे, तो सब कुछ अच्छे से पहुंचने के लिए आपको लेफ़्ट साइड लेकर सोना है अगर आपका लो लाइंग placenta है तो। मेरा एक्सपीरियंस बताऊं तो मेरा फिफ्थ मंथ में लो लाइंग placenta था, ट्वेंटी वन वीक्स थे उस वक्त और मुझे बेबी गर्ल हुई थी। सिर्फ फिफ्थ मंथ में ही मेरा placenta लो था, बाद में एग्जैक्ट अपनी पोजीशन ले चुका था। तो मेरा placenta का एक्सपीरियंस था posterior placenta and I have baby girl and normaldelivery अल्हम्दुलिल्लाह। तो do like.